भटियात वासियों को पावन दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं।
Himachal Pradesh विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने गत देर रात सत्रह और प्रत्याशी तय कर दिए हैं। इसके साथ ही कांग्रेस ने तिरसठ विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी घोषित किए हैं। पाँच सीटों को लेकर अभी भी पेच फंसा है। संभावित है कि शुक्रवार को शेष पांचों पर प्रत्याशी भी तय किए जाएँगे। कांग्रेस की केंद्रीय चुनाव कमेटी के प्रभारी एवं पार्टी महासचिव मुकुल वासनिक की ओर से प्रत्याशियों की सूची जारी की गई है। शिमला शहर से पूर्व उप महापौर हरीश जनारथा, भरमौर से पूर्व मंत्री ठाकुर सिंह भरमौरिया, कांगड़ा से पूर्व विधायक सुरेंद्र काकू, जोगिंदरनगर से सुरेंद्र पाल ठाकुर, बिलासपुर से बम्बर ठाकुर को प्रत्याशी बनाया गया है। इंदौरा से मलेंद्र राजन, देहरा से डॉक्टर राजेश शर्मा, सुलह से जगदीश सिपाहिया, आनी से बंसीलाल कौशल, करसोग से महेश राज, नाचन से नरेश कुमार, धर्मपुर से चंद्रशेखर, सरकाघाट से पवन कुमार, चिंतपूर्णी से सुदर्शन सिंह बबलू, गगरेट से चैतन्य ठाकुर, कुटलैहड़ से देवेंद्र कुमार भुट्टो, नालागढ़ से हरदीप बावा चुनाव लड़ेंगे। पार्टी ने नौ सीटों गगरेट, चिंतपूर्णी, इंदौरा, सुलह, आनी, करसोग, नाचन, सरकाघाट और कुटलैहड़ से नए चेहरे उतारे हैं। भरमौर, कांगड़ा, जोगिंदरनगर और बिलासपुर से चार चार पूर्व विधायकों को फिर मैदान में उतारा गया है। चार पुराने प्रत्याशियों पर फिर दांव खेला गया है। हमीरपुर, पांवटा साहिब, मनाली, किन्नौर और जयसिंहपुर सीट से कांग्रेस अभी प्रत्याशी तय नहीं कर सकी है। दूसरी सूची में एक पूर्व मंत्री और दो पूर्व विधायकों के सीट काट दिए गए हैं। पूर्व मंत्री कुलदीप कुमार, पूर्व विधायक जगजीवन पाल व राकेश कालिया पर कांग्रेस ने इस बार भरोसा नहीं जताया। गगरेट, चिंतपूर्णी, सुलह, करसोग, नाचन और सरकाघाट सीट से इस बार नए चेहरे पर दाव खेला है। तीन महिलाओं को भी टिकट दिया है। Bureau report, Himachal top news.